तो चलिए मैस के स्टार्ट करते हैं टॉपिक है भिन भिन की अफधाना तो बेटा वक्षिट सार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर दीजी ताकि मैं जब भी नेक्स वक्षिट डालूँ अप्लोड करूँगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको तभी की तभी मिल जाए भिन एक संख्या है जो एक पूर्ण के एक हिस्से को दर्शाती है पूर्ण एक वस्तू या वस्तू को समूँ हो सकता है मतलब भिन क्या होती है जो पूरे पूर्ण के एक हिस्से को पूर्ण मतलब होता है पूरा पूरे के एक हिस्से को दर्शाती जैसे अगर आप इस यह पिक्चर में देखेंगे यह पूरा है किस्ता है पूरा ठीक है पूरा एक सरकल है पूरा व्रत है तो यह जो है यह पूर पूर्ण है तो अब इसमें अगली पिक्चर में आप देखेंगे एक यह जो वृत बने हुए है तो अब आपको जब भिन लिखना होता है तो भिन में हम कैसे लिखते हैं जैसे कि अब मान लिजे पांच बटा साथ लिखा है तो यह जो पांच होता है ना बेटा यह पांच को हम कहते हैं अंश क्या कहते हैं अंश और इस साथ को कहते हैं हम हर तो अंश बटा हर इस तरीके से लिखते हैं अब यह हम कैसे लिखते हैं देखे अब जैसे यहां आपने जैसे दे तो यह भी चारो बराबर है, इसमें भी चारो बराबर है, तो जितने भाग होंगे, वो सारे बराबर होने चाहिए, चाहे वो 4 हों, चाहे वो 5 हो, चाहे वो 6 हो, जितने भी हो या 2 हो, ठीक है, वो बराबर होने चाहिए, अब देखो, टोटल कितने भाग है, इसमें 4 भाग है तो जितने भी total होते हैं वो हमेशा हम नीचे लिखते हैं यानि कि हर में लिखते हैं और जो shaded portion होता है मतलब जितना ये shade किया हुआ है तो ये कितना portion shaded है ये एक भाग shaded है तो इसका हम लिख देंगे एक ठीक है तो उत्तर आ जाएगा हमारा 1 बटा 4 इसे तरीके से दूसरा देखते हैं इसमें भी 4 भाग है तो total कितने हैं? 4 है कितने shaded है? 2 shaded है तो उपर 2 लिख दिया तो अब इसे हम काट देंगे 2 एक अम 2, 2 दुरी 4 तो उत्तर आ गया हमारा 1 बटा 2 ठीक है? अब अगला देखते हैं इसमें कितने हैं? 1, 2, 3, 4 total कितने हैं? 4 है और shaded कितने हैं? 3 है तो 3 बटा 4 तो ये होता है हमारा भिन ठीक है? भिन में क्या होता है? अंश बटा हर ठीक है? उपर वाले नमबर को अंश कहते हैं, नीचे वाले नमबर को हर कहते हैं अब भिन को हमें संख्या रेखा पर कैसे लगाना होता है ठीक है अब जैसे बेटा जब भी हमें भिन को लखना होता है संख्या रेखा पर तो हम क्या करते हैं जैसे मान लीजिए दो बटा तीन है ठीक है तो एक चीज़ का ध्यान रखना है जब भी आपका अंश हर से छोटा ह तो वो 0 से 1 के बीच में आएगा, जिक है, मैंने क्या बुला, जब भी आपका अंश हर से छोटा होगा, तो जो भी नंबर लाइन बनेगी, वो 0 से 1 के बीच में आजाएगा, टीक है, वो भिन 0 से 1 के बीच में आएगा, जैसे कि आप यह देखिए, एक बटा दो, ठीक है, अगर मान लीजिए, मुझे एक बटा दो संख्या लेखा पे लगाना है, तो टोटल कितने भाग हुए, दो भाग हुए, तो 0 से 1 के बीच में में दो भाग बनाओंगे, एक, दो, ठीक है, क्यों, देखो, दो बटा दो, या निकी, यह तो कटके एक ही आदो, सो जीरो से 1 के में कितने भाग बनाने हो गए? 4, 1, 2, 3, 4, ठीक है, 4 भाग बना लिए, तो चोथे भाग में तो एक आई जाएगा, और हमें अगर मान लो दो बटा चार करना हो तो यह एक बटा 4, दो बटा 4, तो यह हो गया 2 बटा 4, और यह 3 बटा 4, और यह 4 बटा 8 करना है, तो 1, 2, 3 यह 4 बटा 8 हो गया, ठीक है, áगे करते हैं, नेम्न को संख्या रेखा पर नेरूपित करीए, अब यह कुछ बिंदु दिये हुए है, भिन्न दिये हुए हैं, आपको यह संख्या रेखा पर नेरूपित करना, तो चलिए करते हैं, सबसे पहले है 2 बटा 3 और 1 बटा 3 अब देखो total कितना है 2 बटा 3 में और 1 बटा 3 में total है 3 भाग तो मुझे 0 से 1 के बीच में कितने भाग लेने होंगे 3 और मैंने आपसे कहा था अंश हमेशा अगर अंश छोटा होगा हर से तो वो 0 से 1 के बीच में आएगा तो अंश छोटा है हमारा हर से तो 0 से 1 के बीच में आएगा कितने भाग लेने हैं? 3 भाग लेने हैं तो 1, 2, 3 भाग तो ये 1, 1 होता है क्योंकि ये 3 बटा 3 होता है ठीक है? तो ये हो गया 0 से 1 के बीच में 3 भाग तो एक बटा तीन, दो बटा तीन और ये एक, तो हमें क्या दिखाना है, एक तो दो बटा तीन दिखाना है, और एक एक बटा तीन दिखाना है, तो ये हमने ऐसे दिखा दिया, ठीक है, इसके बाद है, दो बटा पांच और तीन बटा पांच, ठीक है, तो यानि कि टोटल भा 5 को circle लगा देंगे और 3 बटा 5 को भी circle लगा देंगे ठीक है तो ये हमारा 2 बटा 5 और 3 बटा 5 हो गया इसके बाद 1 बटा 6 और 5 बटा 6 तो 1 बटा 6 यानि कि total कितने है 6 parts तो 1 2 3 4 5 6 छटा part तो खुद 1 ही होगा और उसमें हमें क्या दिखाना है 1 बटा 6 तो ये 1 बटा 6 और ये हो गया 5 बटा 6 अगला है 3 बटा 7 और 6 बटा 7 तो total भाग कितने हो गए? 7 भाग हो गए तो 1 2 3 4 5 6 7 7 भाग खुद 1 होता है ठीक है अब इसमें हमें क्या दिखाना है? 3 बटा 7 तो ये 1 बटा 7 3 बटा 7, 4 बटा 7, 5 बटा 7, 6 बटा 7 और ये 1 है ठीक है? तो हमें 3 बटा 7 बटा 7 बनाना है तो 3 बटा 7 को सरकल लगा लिया फिर ये 6 बटा 7 को हमने सरकल दिखा दिया सरकल लगा दिया तो ये हमारे ये जो संख्या रेका हो गई इस पर हमने ये भिन दिखा दिये है, ठीक है बिटा, अगला प्रशन है, संख्या रेका पर बिंदू A और बिंदू B के लिए भिन लिखे, अब ये दिखो, इन पर बिंदू नाम लिखे हुए, A और B, अब हमें नाम लिखने हैं, इनका ये भिन लिखा है, अब देखो, सबस लिखते हैं, अब अगर मैं उजए A का लिखना हूँ, ठीक है, तो A की वैल्यू क्या आएगी, 1, 1 बटा 6, और ये होगी 2 बटा 6, ठीक है, तो A की वैल्यू हो गई, 2 बटा 6, इसको मैं कट कर देती हूँ, 2, 2, 3, 6, तो उत्तर हो गया, 1 बटा 3, ठीक है, अब B की लिख लि चाटा भाग तो खुद A की है, तो 5 बटा 6, B की वैल्यू आ गई, 5 बटा 6, A की वैल्यू आ गई, 2 बटा 6, जिसको हमने काटा, तो 1 बटा 3 हो गया, और B की वैल्यू आ गई, 5 बटा 6, ठीक है, अगला करते हैं, थर्ट प्रेशन है, चायंकित भाग को भिन्न की रूप में लिखें, अब देखो जो शेडिट पोर्शन है, उसको लिखना है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, टोटल देखते हैं, 1, 2, 3, 4, टोटल कितना है, तो यह चार नीचे लिख दिया, अब इसमें शेडिट कितना है, चायंकित भाग कितना, 1, 2, 3 है, तो 3, 4 हो गया, इसी तर आट रहे, 2, 1, 2, 2, 4, तो यह उगया, उत्तर एक बटा, 4, तो हमारा उत्तर आगया, एक बटा, 4, इसका आगया, तीन बटा, 4, और इसका आगया, एक बटा, 4, अगला प्रशन है, निमनलिकित भिन संख्याओं को किसी भी जामितिया आकरति द्वारा, छायंकित द्वारा तो अब क्या करना है, हमें, जैसे ये दर्शाई हुई है, तो अब हमें भिन दे रखे हैं, अब हमें इस तरीके से ये बनानी है, छायंकित करके दर्शाना है, ठीक है, जामितिया आकरति बनानी है, तो अब कैसे बनाएंगा, जैसे तीन बटा, टोटल कितने है, चार, तो ये हो गया 3 बटा 4, ठीक है, अब दूसरा है 3 बटा 5, तो मैं 5 भाग बना लेती हूँ, इस तरीके से बना लेती हूँ, 1, 2, 3, 4, और एक और बना लेते हैं, 5, 1, 2, 3, 4, 5 हो गये, और कितने भागों में करना है, 3 भागों में, तो मैं इसके 3 भागों में shaded कर दूँगे ठीक है, तो ये हो गया 3 बटा 5 ठीक है बटा, अगला देखते हैं 2 बटा 6, 2 बटा 6 का मतलब क्या हुआ, 2 एकम 2 2 ती या 6, यानि की 1 बटा 3 तो 1 बटा 3 को हमें shade करना है, तो हम क्या करेंगे, टोटल भाग कितने हो गए हमारे 3, तो 1, 2 3 बटा बना लिए, ये बराबर बनाने बटा, ये बराबर होने चाहिए, ठीक है, हमने पढ़ा ना उपर कि बराबर होने चाहिए, ठीक है 3 बटा बन गए, तो इसके कितने भाग shade करना है, सिर्फ एक भाग shade करना है, तो ये हो गया 1 बटा 3, या फिर 2 बटा 6, ठीक है तो इस तरीके से ये question करेंगे, क्योंकि 2 बटा 6 को काटेंगे तो 2 एक में 2, 2 तिया से 6 आए जाएगा तो आप जो जामितिय आकरती बनाएंगे, वो कोई भी बना सकते हैं जरूरी नहीं कि आपको square या इस तरीके से बनाना है, आप circle भी बना सकते हैं circle में आप जैसे 4 भाग है तो आप 4 भाग कर लीजिए और इसके कितने करने हैं shaded 3 भाग करने है, तो इसके 3 भाग shaded कर लीजिए आप इस तरीके से कोई भी जामितिय आकरती बना सकते हैं तो बेटा इस तरीके से यहाँ पर हमारी worksheet complete होती है अगर आपको मेरे वीडियोज अच्छे लगते हैं तो प्लीज उन्हें like कीजिए, share कीजिए, मेरे चैनल को subscribe कीजिए so stay tuned for more videos, till then, bye bye